आज ये हम यहाँ बना रहे हैं स्ट्रीट स्टाइल दिल्ली के जो फ़ेमस राम लड्डू हैं, वो रेसिपी मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। ये मैं आपको बता देती हूँ इसके इंग्रेडिएंट्स, आगे हम बात करेंगे। यहाँ मैंने ली है वन कप ली है मैंने मूंग दाल, जो धुली हुई दाल होती है ये वाली ली है मैंने एक कप। आप चाहे एक कटोरी ले सकते हो, चाहे एक कप ले सकते हो। यहाँ मैंने एक कप लिया है, जो हमारे मेजरिंग कप होता है, ये एक कप लिया मैंने मूंग दाल का। वन फोर्थ कप लिया है मैंने चना दाल का और वन फोर्थ कप ही लिया है मैंने उड़द दाल का। मतलब एक कप लिया है मैंने मूंग दाल, धुली हुई मूंग दाल, वन फोर्थ लिया है मैंने चना दाल, वन फोर्थ लिया है मैंने उड़द दाल। तीनों धुली हुई दालें हैं, छिलके वाली नहीं लेनी है। इसको मैंने दो से तीन घंटे के लिए मैंने भिगो के छोड़ दिया था और आप इसको अच्छे से भिगो के छोड़ दीजिए ताकि ये पेस्ट जब बनाएँ तो बहुत अच्छा रहे। अब ये यहाँ मैंने ली है, एक चम्मच ली है मैंने आ, हींग की, एक चम्मच ली है मैंने हींग की और इसको मैंने थोड़े से पानी के साथ में डाइल्यूट करके रख दिया। वो आगे कहाँ यूज़ लेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। यहाँ ली है मैंने मूली, ये मूली के छिलके हैं, लेकिन मूली के छिलकों, सॉरी <laughs> छिलके नहीं, मूली के पत्ते हैं, मैं अभी क्या बोल रही हूँ, मूली के पत्ते हैं और मूली के पत्तों को हमें फेंकना नहीं है बिल्कुल भी, वो आगे कहाँ यूज़ आएँगे वो मैं आपको बताती हूँ। लेकिन जो कहते हैं ना कि कुछ भी चीज़ें हमें फेंकनी नहीं चाहिए, कुछ भी चीज़ें हमें वेस्ट नहीं करनी चाहिए, तो वो चीज़ मैं आज आपको यहाँ बताऊँगी कि कुछ भी चीज़ हमारी वेस्ट नहीं होती अगर आपको उसको प्रॉपर यूज़ लेना आना चाहिए। तो यहाँ जो हम रेसिपी शेयर कर रही हूँ, ये देखिए यहाँ हम बना रहे हैं अभी चटनी, बाकी हम बातें बाद में करेंगे। चटनी बना रही हूँ, चटनी के लिए लिए मैंने मूली के पत्ते, दो से तीन ली हैं मैंने हरी मिर्च तीखे वाली हैं। मैंने इसमें दो इंच के लगभग मैंने लिया है अदरक का टुकड़ा, थोड़ा धनिया लिया है मैंने, थोड़ा मैंने लिया है सरसों के सॉरी मूली के पत्ते। तो इन सारी चीज़ों को मैं अब चटनी बना लेती हूँ। मूली के पत्ते आप, ये जो मेन जो चटनी है ना, जो राम लड्डू की जो चटनी है, उसका जो सारा टेस्ट है, जो सारा फ्लेवर है, वो जाएगा मूली के पत्तों से। तो इनको बिल्कुल भी स्किप मत करना। यहाँ डाले हैं मैंने सारी चीज़ें, हरी मिर्ची ली है मैंने, इसमें ली है मैंने एक इंच के लगभग अदरक का टुकड़ा लिया है। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ दो दो टेबल स्पून के लगभग मैं इसमें नींबू का रस डाल रही हूँ। आधा चम्मच मैं डाल रही हूँ इसमें काला नमक, जो सफ़ेद नमक होता है वो भी मैं साथ में डाल रही हूँ। और इसी के साथ में मैं डाल रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग वाइट वाला जो नमक होता है, सफ़ेद वाला, वो डाला है मैंने। इसमें एक चम्मच डाली है मैंने अमचूर पाउडर डाली है और जो हींग का हमने पानी बना के रखा था वो डाली है मैंने एक चम्मच। जो हींग का देखिए ये आप देख सकते हो, इसको मैंने एक चम्मच पानी पानी के साथ में मैंने एक चम्मच हींग को डाइल्यूट करके रखा हुआ था। यही मैं बड़े वाला एक चम्मच डाल रही हूँ। जो हींग का पानी है ये बिल्कुल स्किप मत करना, बिल्कुल से स्किप मत करना।
क्योंकि ये जो फ्लेवर आएगा वो इसी से ही आएगा। सारी चीज़ें मैंने डाल दी हैं, ये मैंने अमचूर डाला है यहाँ पे। और अब इसी के साथ में मैं इसके अंदर आप डाल आप डाल सकते हो जो नमकीन वाली सेव आती है वो डाल सकते हो, या फिर जो हमारी दालियाँ जो आती है ना, जो चने की दाल की जो होती है, रोस्टेड चना दाल होती है, ये वाली इस तरीके की आप ये डाल सकते हो। बड़ी एक चम्मच के लगभग मैंने इसमें लिया है। यहाँ मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा दही। ये आप दही डाल सकते हो, नींबू डाल सकते हो, अगर आपको थोड़ा सा अच्छा इसका टेस्ट चाहिए तो दोनों चीज़ें डाल सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पे डाली है। अगर आप दही डाल रहे हो तो नींबू को स्किप कर दीजिए, लेकिन मुझे थोड़ा सा चटपटा सा जो टेस्ट आता है ना वो बहुत अच्छा लगता है इस चटनी के साथ में। तो ये वाली जो जो रेसिपी मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ ना, एक बार प्लीज़ आप एज इट इज़ ऐसे ही बनाइए। यहाँ देखिए चटनी का बिल्कुल कलर प्रॉपर मेंटेन है, कलर में भी कहीं आपको ये नहीं लगेगा कि भाई हमने इसमें कोई कलर नहीं डाला था, कुछ भी नहीं डाला था, फिर भी देखिए बिल्कुल प्रॉपर कलर निकल के आया। तो ये जो यहाँ रेसिपी शेयर कर रही हूँ ना मैं आप लोगों के साथ में, ये है दिल्ली की famous street food Ram laddu इसको बोलते हैं। और इसका जो मेन इंग्रेडिएंट होता है वो मूली के पत्ते हैं और मूली होती है इसके अंदर। तो देखिए जो दाल मैंने स्टार्टिंग में आपको बताई थी, तीनों तरह की दाल है, इसको मैंने भिगो के रख दिया था चार पाँच घंटे के लिए ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब इसका पेस्ट बना रही हूँ। पेस्ट बनाने के लिए आप इसमें अलग से पानी, कोशिश कीजिए कि बिना पानी के आप इसको पीस सकें, तो उससे क्या होगा कि पानी कम लगेगा ना, तो आपका जो ये मिक्सचर है ये अच्छा निकल के आएगा। अगर पानी ज़्यादा हो जाएगा तो जब आप बड़े बनाओगे ना, जो इसके लड्डू बनाओगे वो थोड़े से फैल जाएंगे। तो कोशिश कीजिए बिना पानी के। यहाँ मैंने तीन से चार चम्मच वो जो हींग का पानी था वो डाला है मैंने यहाँ पे। हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है, डायरेक्ट मत डालिए, थोड़ा सा पानी के साथ में डाइल्यूट करके डालिए, बहुत अच्छा इसका रिजल्ट मिलेगा आपको। यहाँ देखिए मैंने दाल को पीस लिया है, अच्छे से हमारी दाल पीस गई है। इसमें मैंने कोशिश की थी कि एक्स्ट्रा पानी नहीं डालूं। एक्स्ट्रा पानी डालने से क्या होता है कि जो लड्डू हम बनाते हैं ना, जब फ्राइंग करते हैं तो वो फ्लैट होने लग जाते हैं। तो कोशिश कीजिए। यहाँ देखिए जो मैंने दाल पीस ली है उस दाल को मैं अलग से बाउल में निकाल रही हूँ। ये रेसिपी जो मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ, आप किस तरीके से बनाते हो राम लड्डू की रेसिपी, मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए। मैं जैसे बना रही हूँ ऐसे ही आप बनाते हो क्या, या कुछ आपका कुछ और तरीका है, और आप कहाँ से देख रहे हो मुझे वो भी अपडेट ज़रूर कीजिए, ताकि मुझे भी पता चले कि मेरे वीडियोस आप कहाँ कहाँ तक देखते हैं। तो यहाँ देखिए दाल मैंने निकाल ली है। अब दाल को आपको क्या करना है, इसको वन साइड फेंटना है, एक ही साइड घुमाना है, दोनों साइड नहीं कि एक बार इधर घुमा लिया एक बार इधर घुमा लिया। इससे क्या होगा कि इसके अंदर जो हमें एयर भरनी है ना, जो हवा भरनी है, वो इसके अंदर बहुत ही अच्छे से भर जाएगी। जो आपके बड़े, आप देखिए पहले वाले कलर में अब वाले कलर में कितना आपको चेंजेस लग रहा है। पहले कलर बिल्कुल येलो कलर था और जब हम इसको, मैंने इसको कम से कम पंद्रह मिनट के लिए फेंटा है। आप चाहो तो विस्कर से भी फेंट सकते हो, लेकिन ज़रूरी नहीं है सबके पास में विस्कर हो, तो मैंने हाथ से ही आप लोगों को फेंट के दिखाया। अब इसके साथ में मैंने इसमें डाल दी जो चटनी हमने बनाई थी हरी वाली, वो मैंने डाल दिए। अगेन मैं एक बार इसको दोबारा फेंट रही हूँ। इससे क्या होगा कि एक चटपटा सा टेस्ट आ जाएगा हमारे बड़े में। जो बड़े हों, हमारे होंगे ना, वो फीके नहीं लगेंगे, उसमें भी एक अच्छा सा चटपटा सा टेस्ट आ जाएगा, क्योंकि इसके अंदर हमने कुछ और नहीं डाला है, सिर्फ यही चीज़ डाली है। जो चटनी हमने बनाई है ना, उसी की मैंने दो बड़े चम्मच चटनी के डाल दिए हैं। यहाँ देखिए तेल बिल्कुल गर्म है, आपको तेल कम गर्म नहीं लेना है। कम गर्म लोगे तो आपके बड़े हैं वो तेल पी जाएंगे और अंदर से ऑयली ऑयली हो जाएंगे। तो जब तक ये बड़े आपके डालने के बाद में बिल्कुल ऑटोमेटिक ऊपर नहीं आते हैं, तब तक आपको इसके अंदर झारा नहीं लगाना है, कोई स्पून नहीं लगानी है, कोई चमचा नहीं लगाना है, कुछ नहीं लगाना है। जैसे ये ऑटोमेटिक बड़े ऊपर आएंगे तो it means कि आपने जो बहुत ही अच्छे से ये जो फेंटा है, मिक्सचर है, ये बहुत ही अच्छे से आपने इसको फेंटा है। अगर ये हैवी होंगे, अच्छे नहीं फूलेंगे, तो जो आपने एयर भरी है वो अच्छे से नहीं होगी ना, तो ये जो आपके बड़े हैं वो नीचे तले में बैठ जाएंगे, मतलब हैवी हैवी हो जाएंगे। तो जब आप इसको अच्छे से फेंटोगे ना तो बहुत ही सॉफ्ट, रुई जैसे सॉफ्ट होंगे। मैं आपको इसको आगे तोड़ के भी दिखाऊंगी कि ये कितने बहुत ही सॉफ्ट है। नेक्स्ट बैच मैं फिर बना लेती हूँ। और अगेन मैं यही कह रही हूँ कि जैसे ही आपने बड़े डाले हैं, इसमें आपको चमचा, झारा कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिक ऊपर आएंगे। और जब ये ऊपर आ जाए उसके बाद ही आप इसको छेड़िए। ये देख सकते हो आप, जैसे जैसे जो मैंने पहले डाले थे वो ऑटोमेटिक ऊपर आते जा रहे हैं। आप ध्यान रखिए इस चीज़ में, दिख रहे होंगे आपको। तो जो मैं बोल रही हूँ वो चीज़ यहाँ पे आपको नोट करवा रही हूँ कि आप देखिए कि बड़े हैं वो ऑटोमेटिक ऊपर निकल के आ रहे हैं, नीचे तले में नहीं जा रहे हैं। It means कि जो हमने मिक्सचर को फेंटा है वो पूरा प्रॉपर बहुत ही अच्छे से ये फेंटा गया है। तो आप चाहो तो इसको बीटर की हेल्प से भी कर सकते हो, आप विस्कर की हेल्प से भी कर सकते हो, आप उससे अच्छे से इसको फेंट सकते हो। तो ये सारी चीज़ें यहाँ देखिए, मैंने साथ में दो हरी मिर्ची रखी हुई थी मेरे पास में, मैंने वो भी इसके अंदर डाल दी है। देखिए कितना सॉफ्ट बड़ा है। अगर आपको ये जो मिर्ची वड़ा है इसके अंदर जो साथ में एक मसाला जाता है चटपटा सा, अगर वो रेसिपी भी चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं ज़रूर आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी। तो बड़े हमारे तैयार हो चुके हैं। इधर मैंने मूली को बिल्कुल कद्दूकस कर लिया है, मोटे वाले जो ग्रेटर होता है उससे कद्दूकस कर लिया है। इसका जो एक्स्ट्रा पानी था वो मैंने निकाल दिया है। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ दो से तीन तीखी वाली मिर्ची जो छोटी वाली मिर्ची आती है ना, वो मैंने बारीक चॉप करके लिया है। यहाँ साथ में मैंने धनिए को चॉप करके लिया है, साथ में जो मूली के पत्ते हैं उसको मैंने बारीक चॉप करके लिया है। तो ये सारी चीज़ें मैंने इसके अंदर डाल दी हैं। और जब हम इसको खाएंगे, इससे पहले आप इसके अंदर सॉल्ट मत डालिएगा, जब आप इसको सर्व करने लगो ना उसी टाइम आपको इसके अंदर सॉल्ट ऐड करना है। तो यहाँ देखिए सारी चीज़ें मैंने इसके अंदर डाल दी हैं। अब इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ, इसमें जाएगा हमारा सॉल्ट जाएगा, जो हमारा नॉर्मल रेगुलर सॉल्ट होता है वो वाला जाएगा। इसमें थोड़ा सा नींबू का रस जाएगा, थोड़ा सा चटपटापन लाने के लिए, क्योंकि जो बड़े आपने खाए होंगे ना, ये बहुत ही चटपटे से और बहुत तीखे से, मतलब कि एक चटपटा सा टेस्ट आता है इसके अंदर। थोड़ा सा मैं इसके अंदर जो रेगुलर नमक है वो डाला है, थोड़ा सा मैंने इसके अंदर डाला है नींबू का रस। बहुत अच्छा लगता है। एक बार आप ये वाली रेसिपी मेरे तरीके से ट्राई करके देखिए। जो मिर्ची वड़ा है उसके जो अंदर जो मसाला जाता है ना, अगर आप लोग कमेंट्स में मुझे बताओगे तो मैं वो रेसिपी भी आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। ये पूरी प्रॉपर जो दिल्ली स्ट्रीट फूड है राम लड्डू की, वो प्रॉपर रेसिपी मैंने आप लोगों के साथ में शेयर की है। एक बार डेफिनेटली इस तरीके से बनाइए। चलो, बड़े हमारे तैयार हैं, मूली की जो सैलेड है वो हमारी तैयार है तो हम एक लास्ट की प्लेट बना लेते हैं। यहाँ देखिए मैंने एक प्लेट ली है, प्लेट में मैंने बड़े डाले हैं। बड़ों को आपको पानी के साथ में कोई सौक करने की, सोगी करने की ज़रूरत नहीं है कि आपको पानी डालना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ मैंने प्लेट में डाले हैं बड़े। अब इसके ऊपर डाल रही हूँ जो हमारी हरी चटनी थी, वो वाली मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ। चटनी आपको जितना अच्छा लगे ना, उतनी आप इसके ऊपर डाल सकते हो। मुझे थोड़ी सी चटपटी सी बहुत ही अच्छी लगती है। अभी जैसे मैं वीडियो, ये वॉइस रिकॉर्ड कर रही हूँ ना तो ऐसा लग रहा है कि जैसे प्लेट निकालो और अभी के अभी खा लो। मतलब कि इसका जो टेस्ट है ना वाकई बहुत ही अल्टीमेट टेस्ट है। मैंने हरी चटनी डाली है। किसी को चटपटा सा टेस्ट चाहिए ना तो इसमें थोड़ी सी आप इमली वाली जो चटनी आती है, हमारी खट्टी मीठी चटनी, आप वो भी इसके अंदर ऐड कर सकते हो। यहाँ मैंने जो मूली का सैलेड बनाया था, वो मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ। बहुत ही अच्छा लगता है। एक बार आप इस तरीके से ट्राई ज़रूर कीजिए। यकीन कीजिए जो राम लड्डू की रेसिपी है, वो पूरी प्रॉपर रेसिपी है। इसके ऊपर मैंने डाल दिया थोड़ा सा चाट मसाला। इसके ऊपर डालेंगे हम थोड़ा सा जो हमारा सादा नमक होता है, वाइट वाला जो नमक होता है, वो डालेंगे। थोड़ा सा मैं इसके ऊपर डालूँगी ब्लैक सॉल्ट, थोड़ा सा मैं इसके ऊपर डालूँगी लाल मिर्ची पाउडर। और यकीन कीजिए जो राम लड्डू की रेसिपी है वाव वाली रेसिपी है तो एक बार ट्राई ज़रूर करना, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है और आप कहाँ से देख रहे हो। और ये जो मिर्ची बड़े की रेसिपी है, अगर आपको चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। Thank you.